इसी प्रकार अन्य प्रसंगों को श्रवण करने के लिए महाराज श्री के एकमात्र अधिकृत ऑफिशियल यूट्यूब चैनल को SUBSCRIBE करके BELL ICON को अवश्य दबा दें।
वर्ष में जो इतिहास पढ़ाया जाता है उसमें केवल पिटाई का इतिहास है। कब कब हम मार खाए, हाँ इसी को रटो। 1857, 1853, 1825, 1840, यही पढ़ते रहो। कब हमारी पिटाई, ये कोई इतिहास है? अरे जो पुराणों में लिखा वो हमारा इतिहास है। सतयुग से लेकर और कलयुग तक हमारे ऋषियों ने, राज ऋषियों ने कौन कौन तप करके भगवान प्रगटाया, ये भारत का इतिहास है। पढ़ने नहीं है, क्योंकि यदि ऐसा इतिहास पढ़ाया गया तो भारत सांप्रदायिक हो जाएगा, और इसको सांप्रदायिक होने से बचाने के लिए मार खाने का इतिहास पढ़ते रहना, कब कब मराए थे, ये हमारा संस्कार नहीं है। अरे तो कहिए साधु संतों की कृपा है, भगवान वेदव्यास की तपस्या है कि 18 पुराण, 18 उपपुराण, श्रीमद् वाल्मीकि महाभारत, श्री ramcharit manas जी घर घर हैं, तो लोग नौ होते हुए भी कुछ न कुछ इतिहास को जानते रहते, जिसका कुछ नहीं वो भी जानते। इतिहास हमारा वो है, हम क्या थे, कहाँ खड़े हैं। एमए के बाद ये ध्यान आता है कि भाई ये भी हमारा कुछ है। सावधान, चक्रवर्ती जी महाराज इक्ष्वाकु कुल के वो राजा हैं जहां भगवान ब्रह्म ने अवतार लिया। ये हमारा इतिहास है। ये गंगा मैया 4 पीढ़ियों की तपस्या के बाद धरती को प्राप्त हुई। महाराजा अंशुमान महाराज असमंजस महाराज दिलीप महाराज भगीरथ, 4 पीढ़ियों ने तप किया, तब गंगा जी धरती पर स्वर्ग से आई। स्वर्ग गंगा, विचारिए, ये हमारा इतिहास है, इसको जानिए। जाने कैसे तो पढ़ना होगा ना। गुरुदेव भगवान से स्पष्ट मना किया विश्वामित्र जी से चक्रवर्ती जी ने, और राम प्रेम चक्रवर्ती जी का देखकर महामुनि गदगद हो गए। अब गुरु जी की ओर तरफ देखे, गुरु जी की ओर दृष्टि डाले, महाराज समझाइए चेले को, यहां मैं सावधान कर दूं आपको, हमारे पास जो कुछ है सब भगवान का है। आप जितने लोग हैं, जब आपके पास कोई आवे कि अरे भाई भगवान की सेवा करनी है, मंदिर में लगाना है, क्या चाहिए? 5 बोरी सीमेंट, 6 बोरी लिख लीजिए। किसमें लगेगा? अब तो भगवान के मंदिर में लगेगा, ले जाइए। आदमी नहीं करता।
एक बोरी लिख लीजिए, क्यों 4 कौन देगा, बगल में बात कर लीजिए। अपने घर में आदमी 1000 बोरी लगाता, लेकिन जिनके द्वारा सब प्राप्त है उन भगवान के यहाँ 5 में भी आधा आधा का भी आधा 40 किलो में चलेगा। अरे चलेगा, ये भी ले जाओ, ऊपर जाना तो ले जाना, क्या मतलब है। यज्ञ के लिए कोई मांगने आए, दिल खोल के बैठे रहो। क्यों? अरे भगवान ने ही दिया है भाई तेरे को, मेरे को भी भगवान ने दिया, आपको भी भगवान ने दिया। भगवान के किसी भी व्यवहार में कोई आपके पास आए, आप छिपाओ, लेकिन भगवान के नाम में ऐसा न बोलो। आप लोग श्री सत्यनारायण स्वामी की कथा तो सुनते होंगे, उसमें एक बड़े अच्छे वैश्य हैं, साधु वैश्य, उनकी कथा है। भगवान भी पूछने आते हैं तो हीरा मोती जवाहरात को क्या बताया? हाँ, ये तो मसाला भरा है। भगवान ने कहा आपने जो कहा वो सत्य हो। नाव हल्की हो गई, ये क्या हीरा मोती जवाहरात तो गया, तो हम जब मना करेंगे, आजकल हम खाली चल रहे हैं। किसी साधु ने कह दिया भगवान करें आप खाली हो जाइए, तो ले हो गया। हमारे दिल्ली में एक सेठ जी हैं, नाम तो नहीं लूँगा, उनका नाम उपाधि है शोरे वाला। शोरे वाला अपनी दुकान पर बैठे थे। आप थे? उनके निवास पर मैं रुका। मेरा नियम है किसी के निवास पर रुकूं तो प्रातःकाल पानी चाय उसके साथ लेता हूं, साथ में टहलता हूं, रात का भोजन उसके साथ करता हूं। तो 7 दिन हो गया वो सेठ जी आए नहीं, तो मैंने पता करवाया, भाई जिसका घर है वो नहीं आते हैं? बोले महाराज वो नहीं आएंगे, वो अंतिम दिन कथा में ही प्रणाम करेंगे। तो अंतिम दिन कथा पूरी हो गई तो वो आए। हमने कहा सेठ जी आप आए नहीं? तो मैंने कहा मुंह क्यों बंद किए हैं? उनकी पत्नी बैठी। बोले महाराज मुंह खोलेंगे तो पहले 2 ठे गाली देंगे फिर बोलेंगे। तो मैं बहुत जोर हंसा। हमने कहा ऐसी कौन बीमारी इनको लगी है? बोले बीमारी नहीं है, एक साधु का शाप है। गद्दी पर बैठे थे, खारी बावली में उनकी गद्दी है दिल्ली में, बैठे थे। एक साधु बाबा आए, साधु एकादशी का व्रत था, फल की कामना किए। ये किसी से बात कर रहे थे, बाबा जी खड़े रहे, नहीं दिए नहीं दिए। अब जब बाबा जी गए नहीं, क्योंकि शरीर जरा उनका मेरे 8 गुना है, तो बोले बड़ा सेठ है कुछ तो दे देगा, फलाहार हो जाएगा, एक दिन का बहुत है। आप आश्चर्य नहीं करें, जब वो सेठ जी बात कर रहे थे, बाबा जी ने 2 बार कहा, 3 बार कहा, नहीं, तो उनके मुंह से सीधा गाली निकला। तो बाबा बोले तेरे पास यही है? बोले हाँ यही है। तो बाबा ने कहा जाओ यही रहे।
अब वो जब मुंह खोलते हैं तो पहले दो ठे वो आशीर्वचन निकलते हैं, फिर बात कहते हैं। सोचिए आप, एक सहज महापुरुष के महात्मा महात्मा कभी हल्के में न लेना किसी साधु संत को। इसलिए बाबा वाल्मीकि जी ने कहा है, शीस नमहि सुर गुर द्विज देखी। आजकल जिसको देखो भाई, अब साधु संत ऐसे हैं, अरे साधु संत ऐसे हैं, साधु संत वैसे हो जाएंगे तो रहना मुश्किल हो जाएगा तुम्हें। टिका टिप्पणी गृहस्थ होने के नाते न किया करो। वो क्षमा याचना किए, महाराज मैं क्या करूं, वो बाबा को बहुत ढूंढा, वो मिले नहीं, जब से उनका शाप लगा बात करते करते मेरे को यही निकलता है, क्या करना। चक्रवर्ती जी महाराज ने मना किया, अरे मना क्यों करना भैया, यज्ञ भगवान की कृपा से चार पुत्र मिले, सीधे कहना चाहिए महाराज गुरु जी से कह लीजिए, इनकी कृपा से चारों पुत्र प्राप्त हैं। नहीं, सावधान, जब तक भगवान हमको देते नहीं हैं तब तक तो हम भगवान का मानते हैं, और जो वस्तु हमको मिल जाती है उसको हम अपना मान लेते हैं। महात्मा महापुरुष भगवान जो दिया वो भी उनका, नहीं दिया वो भी उनका। साधु में और गृहस्थी में इतना मूल अंतर है। साधु बाबा कुछ अपना नहीं मानते, सब भगवान का मानते हैं, है? और हम लोग अपना मानते हैं, जो बच जाए वो भगवान का, बचना है नहीं। आप बताओ, किसी का पेट भरा है क्या? गुरु जी ने समझाया, तब वशिष्ठ बहुविधि समुझावा, नृप संदेह
नास कह पावा।
तब वशिष्ठ बहु विधि
समुझावा नृप संदेह नास कह पावा।
तब
वशिष्ठ
गुरुदेव भगवान ने समझाया, संदेह नाश को पाया। तब वशिष्ठ बहुविधि समुझावा, नृप संदेह नाश कहूँ पावा। अति आदर दो तनय भुला, हृदय लाय बहु।
भांति।
और चक्रवर्ती जी महाराज ने दिया, माँ के पास गए, प्रभु प्रणाम किए, गुरुदेव को, स्वजनों को, श्रेष्ठ जनों को प्रणाम वंदन करके भगवान बाबा विश्वामित्र जी के साथ यज्ञ रक्षा हेतु चल पड़े।
यज्ञ रक्षा में, यज्ञ अर्पण में, ऋषि दर्शन में, गौ गंगा यमुना नदी तीर्थ दर्शन में जाए। ये राम तरथन यात्रा, राम तीर्थ यात्रा, राम वन यात्रा, राम संकल्प यात्रा, राम भाव यात्रा है। चरण राम तीर्थ चले जाहि, राम बसहु तिनके मन।
तीरथ चली जाए माही।
तो प्रभु चले, मार्ग में सिद्धाश्रम के निकट ताटक वन है। ताटक वन में ताड़का ने देखा, चिल्लाकर दौड़ी और गुरुदेव ने कहा, ताड़का है राम जी, मारिए। एक ही बान प्राण हरि दीन जान,
प्राण हरि लीना, दीन जानि ते निज पद दीना।
एक ही
बान प्राण हरि लीना, दीन जानि ते निज पद दीना।
तब मुनि
नाथ ही जिय चीन्ही, निधि कहूँ विद्या दीनी।
वेद्या, तब ऋषि निज नाथ ही जिय चीन्ही विद्या।
विद्या निधि कहूँ विद्या दीनी।
बाबा विश्वामित्र जी ने पहचान लिया। कब? जब दीन जानकर भगवान ने ताड़का को अरे गति प्रदान कर दिया। बला अतिबला नामक विद्या ऋषिवर विश्वामित्र जी ने राम लक्ष्मण प्रभु को दिया, जिससे भूख लगे न प्यास। और आश्रम लाकर जितने आयुध विश्वामित्र जी अर्जित किए थे तप करके सब राम जी को अर्पण कर दिए। आयुध सर्व समर्पिके प्रभु ने जयाश्रमया, कंदमूल फल भो दीन भगति। अब यहाँ भगवान गुरु सानिध्य में रात्रि विश्राम करते हैं। प्रातःकाल यज्ञ रक्षण हुआ। फिर कुछ दिन विश्वामित्र जी की सेवा में राम जी लक्ष्मण प्रभु रहते, धनुर्विद्या का अध्ययन करते हैं, शिक्षण प्राप्त होता है। फिर सरकार हमारे यहाँ से आगे चलेंगे। आगे चलने की कथा हम लोग कल सुनेंगे।
इसी प्रकार अन्य प्रसंगों को श्रवण करने के लिए महाराज श्री के एकमात्र अधिकृत ऑफिशियल यूट्यूब चैनल को SUBSCRIBE करके BELL ICON को अवश्य दबा दें।